क्या Congress की तैयारियों को देखकर ये लग रहा है, कम से कम हमको बाहर से ऐसा लग रहा है कि Congress उस प्लान को तैयार कर रही है जिसको हम लोग राजनीति में प्लान बी कहते हैं, कि अगर अकेले जाना पड़ा तो तब मत शुरू करो, अभी से तैयार रहो।
Congress अपनी विधानसभा चुनाव को लेकर के हर स्तर पर अपनी तैयारी कर रही है कि अभी जैसे उपचुनाव है दस सीटों पर, तो Congress ने पाँच सीटें मांगी है।
हम्म, हम्म।
सीटें मिलेंगी नहीं मिलेंगी अभी इस पर जो Congress के लोगों का कहना है कि पाँच सीटें तो हमने दे दिया है, लेकिन अभी उधर से कोई स्पष्ट जवाब हमें नहीं मिला है। Congress अगर बाई the way Samajwadi Party उसको सीटें नहीं देती है तो वो अपने दम पर भी चुनाव मैदान में उतर सकती है।
आप ये नहीं बता रहे हैं कि दिल्ली के इशारे पर ये प्लान बन रहा है या स्टेट यूनिट को लग रहा है कि प्लान यहाँ बनाना चाहिए।
एक्चुअल में देखिए होता क्या है कि जैसे हर व्यक्ति की एक कार्यशैली होती है, हम लोगों को भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है आगे क्या करना है वो इशारा मिले इसके पहले ही अपनी मजबूती होना ज़रूरी है।
नमस्कार, मैं हूं उत्कर्ष चतुर्वेदी और आप देख रहे हैं अमर उजाला उत्तर प्रदेश। अमर उजाला के न्यूज़ रूम से मैं अपने वरिष्ठ सहयोगी चंद्रभान जी के साथ मौजूद हूं। Congress बहुत कुछ कर रही है और हमको लगा कि इस बारे में बात कर लेनी चाहिए। दो तीन बड़ी चीज़ें जो इस वीडियो में आप जानेंगे, और क्योंकि आप पूरा वीडियो देखें इसलिए आपको थोड़ा सा टीज़र बता देते हैं। Congress ने उत्तर प्रदेश की उन दस विधानसभा सीटों पर जहां उपचुनाव होने हैं एक सम्मेलन करने का कार्यक्रम बनाया है। ये कार्यक्रम क्या है ये इस वीडियो में आप जानेंगे। आप ये भी जानेंगे कि इसके पीछे जो प्रभारियों को तय किया गया है वो रणनीति क्या है। और तीसरी बात जो शायद इस वीडियो का सबसे बड़ा सवाल हो सकता है कि क्या Congress उत्तर प्रदेश में उपचुनावों में अकेले जाने की तैयारी कर रही है। और चंद्रभान जी, सबसे बड़े सवाल को सबसे पहले सुलझाते हैं। क्या Congress की तैयारियों को देखकर ये लग रहा है, कम से कम हमको बाहर से ऐसा लग रहा है कि Congress उस प्लान को तैयार कर रही है जिसको हम लोग राजनीति में प्लान बी कहते हैं, कि अगर अकेले जाना पड़ा तो तब मत शुरू करो, अभी से तैयार रहो।
Congress अपनी विधानसभा चुनाव को लेकर के हर स्तर पर अपनी तैयारी कर रही है। जैसा कि मैं पहले पहले के भी वीडियो में हमारी आपकी बातचीत हुई थी, हमने आपको बताया था कि अभी जैसे उपचुनाव है दस सीटों पर, तो Congress ने पाँच सीटें मांगी है।
हम्म।
पाँच सीट में जो इधर का दावा है, पूर्वांचल में मझवां विधानसभा है मिर्ज़ापुर की जो है, और फूलपुर सीट पर भी इनका दावा है, गाजियाबाद सीट पर है ही। तो Congress अपनी जो तैयारी है वो मुकम्मल रखना चाहती है।
हम्म।
सीटें मिलेंगी नहीं मिलेंगी अभी इस पर जो Congress के लोगों का कहना है कि पाँच सीटें तो हमने दे दिया है, लेकिन अभी उधर से कोई स्पष्ट जवाब हमें नहीं मिला है।
जी।
ऐसे में हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें ये अच्छी बात नहीं है राजनीति में। और जिस तरह से कल परसों आनन फानन में प्रभारी और पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए, संविधान सम्मेलन करने की रणनीति बनाई गई, उसकी बाकायदे डेट डिक्लेयर कर दी गई और ये कहा गया कि हम बूथ स्तर पर तैयारी करेंगे, इसके कहीं ना कहीं से सियासी मायने हैं।
इससे कुछ ये एक तरह का संकेत है कि Congress अगर बाई the way Samajwadi Party उसको सीटें नहीं देती है तो वो अपने दम पर भी चुनाव मैदान में उतर सकती है।
ठीक है, अब मैं एक दूसरी चीज़ पूछना चाहता हूँ जो मुझे लगता है कई दर्शकों के लिए बड़ा आसान हो जाएगा।
जी जी।
ये संविधान सम्मेलन क्या है, इसमें क्या होगा, ये क्या योजना है, क्या प्रारूप है?
देखिए, Congress ने लोकसभा चुनाव के ठीक पहले संविधान सम्मेलन करना शुरू किया। वो उसमें जो संविधान में खास तौर से उनका फोकस पिछड़ी, अति पिछड़ी और दलित जातियों पर है। संविधान में जो अलग-अलग प्राविधान किए गए हैं, जैसे संवैधानिक प्रक्रिया के तहत संविधान में यह भी कहा गया है कि अगर संविदा पर भी रेगुलर नियुक्ति होती है किसी भी संस्थान में, किसी इंस्टीट्यूट में, उसमें तो भी आरक्षण की व्यवस्था दी जानी चाहिए। लेकिन पिछले दिनों Congress ने एक सर्वे कराया, उस सर्वे में ये बात निकल के आई कि ज़्यादातर, चाहे वो मेडिकल कॉलेज की बात हो, चाहे अदर यूनिवर्सिटीज़ की बात हो, तो इसमें जो संविदा पर टीचर रखे गए हैं या अन्य मैन पावर जो एजेंसियों के थ्रू रखे गए हैं, उसमें संविधान का पालन नहीं किया गया है। तो ये इस सम्मेलन के जरिए जहाँ-जहाँ इनको ये लगता है कि यहाँ संवैधानिक जो प्रक्रिया है, जो नियमावली बनी हुई है, उसका उल्लंघन हो रहा है, उसको प्रेजेंट करते हैं। इस प्रेजेंटेशन के जरिए ओबीसी और दलित जातियों को गोलबंद कर रहे हैं।
चलिए एक सवाल और पूछता हूँ चंद्रभान जी, यूपी Congress में ये तय कौन कर रहा है कि प्लान बी को इतना एग्रेसिव रखना है? क्या दिल्ली से नेताओं की सहमति है? क्या दिल्ली के नेताओं ने कहा है, उनका निर्देश है कि प्लान बी के लिए तैयार रहे? और सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि इससे थोड़ी स्पष्टता हमारे दर्शकों को मिलेगी कि क्या दिल्ली में बातें नहीं बन पा रही इसलिए प्लान बी को तैयार रहने को कहा गया, या स्टेट यूनिट में कोई व्यक्ति Congress संगठन को बड़ा करने के लिए इतना जोर शोर लगा रहा है कि वो अपना एक प्लान रख रहा है।
मैं आपको बताता हूँ, एक्चुअल में आप देखिए कि Congress उत्तर प्रदेश में शून्य कहा जाए कि शून्य की स्थिति में रही पिछले दिनों।
ठीक।
उसके सिर्फ एक सांसद और सिर्फ दो विधायक। ये स्थिति किसी भी पार्टी के लिए अच्छी नहीं मानी जा सकती। धीरे धीरे समय बदला, परिस्थितियां बदली, संगठनात्मक सुधार हुए, उसका नतीजा दिखा। तो ये जो नतीजे हैं ये किसी न किसी रूप में Congress के अंदर एक कुलबुलाहट पैदा किए हैं। अब Congress ये चाहती है कि हम जिस राह पर चल रहे हैं, जैसे ओबीसी के मुद्दे को लेकर के, दलितों के मुद्दे को लेकर के और अन्य जो मुद्दे हैं, जैसे जहां भी पुलिस उत्पीड़न का मुद्दा हो या तमाम अलग-अलग तरह के, उस पर Congress पूरी तरह से अग्रेसिव है। Congress को ये लगता है कि जिस तरह से हम अग्रेसिव हैं, इसका हमें पॉलिटिकल फ़ायदा मिलेगा।
हम्म।
यही वजह है कि अभी आ, हर मंडल पर उनका प्रदर्शन भी हुआ है। तो Congress एक तरह से अपने को फिर से उठ खड़े होने की जद्दोजहद में लगी हुई है।
और जिस तरह से अभी तक का काम जो दिख रहा, हम लोग चूँकि Congress लंबे समय से कवर कर रहे हैं, तो इसमें जो दिख रहा है किसी न किसी रूप में एक स्पष्ट तौर पर बदलाव इन दिनों दिख रहा है।
आप ये नहीं बता रहे हैं कि दिल्ली के इशारे पर ये प्लान बन रहा है या स्टेट यूनिट को लग रहा है कि प्लान यहाँ बनाना चाहिए।
एक्चुअल में देखिए होता क्या है कि जैसे हर व्यक्ति की एक कार्यशैली होती है, हम लोगों को भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है आगे क्या करना है वो इशारा मिले इसके पहले ही अपनी मजबूती होना ज़रूरी है। तो अभी दिल्ली से कुछ स्पष्ट नहीं किया गया है, लेकिन जो स्टेट की टीम है वो अपना संगठन भी मजबूत कर रही है, वोट बैंक भी बढ़ाने का प्रयास कर रही है, जनता के बीच एक अच्छी छवि सुधार का भी प्रयास कर रही है। तो कुल मिला जुला करके ये है कि Congress को बाई दिवे गठबंधन नहीं हुआ, इस स्थिति में हम निहत्थे न रहें, इसलिए वो अपने किलकाटे दुरुस्त कर रही है प्रदेश स्तर पर।
गठबंधनों की मेज पर अगर कोई बात नहीं जमी तो तैयारी उस दिन से, जिस दिन से वो गठबंधन की बात ना जमे शुरू होने के बजाय एक तरीके से हम ये कह सकते हैं Congress आज से तैयार है कि टेबल पर कुछ ना हुआ तो टेबल के बाहर भी एक प्लान रेडी है।
जी। हम्म। आज से तैयार। जी जी जी।
बहुत शुक्रिया चंद्रभान जी Congress इस प्लान को बताने के लिए। अमर उजाला उत्तर प्रदेश पर सिर्फ Congress नहीं, उत्तर प्रदेश की तमाम बड़ी छोटी राजनीतिक गतिविधियों को आप सबसे पहले देखेंगे। इसी तरीके से अंदर खाने क्या चल रहा है, कौन प्लान बना रहा है, कौन नहीं बना रहा है, ये सब कुछ आपको बताएंगे चंद्रभान जी और हमारे तमाम सहयोगी लगातार जुड़े रहेंगे। फिलहाल ये पूरी चर्चा आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर अपनी राय ज़रूर जाहिर करें और अमर उजाला उत्तर प्रदेश को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।